दोस्तों, कई बार क्या होता है कि जब हम excel डेटा पे काम कर रहे होते हैं, बड़े डेटा पे स्पेशली, तब वहाँ पे duplicate values आने के चांसेस होते हैं और ऐसी duplicate वैल्यू को डिटेक्ट करना या हाईलाइट करना अगर आप जानना चाहते हो तो आज की वीडियो में मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन तरीके बताने वाला हूँ जिससे आप duplicate values हाईलाइट कर सकते हैं। जी हाँ, इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिए, नहीं हो तो स्किप कीजिए, सीधी बात, नो बकवास। चलिए वीडियो शुरू करते हैं खास। तो जैसे मैंने आपको बताया कि हमें duplicate values हाईलाइट करनी है, तीन तरीके यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। तरीका नंबर वन, तरीका नंबर टू, तरीका नंबर थ्री। तरीका, तरीका ये बोलना है, ओके, <laughs> कभी तरीका हो गया उसका, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं, पहले तो मैंने सिंपल सा डेटा लिया है। यहाँ पे टीम लीडर का नाम है और टीम लीडर का नाम यहाँ पे भी है। तो मैं इन दो कॉलम के अंदर जो duplicate values है फाइंड आउट करना चाहता हूँ। एक तरीका है कि इन दोनों कॉलम को आप ऐसा सिलेक्ट कर लो पूरा का पूरा, या फिर आप इसे सिलेक्ट कर लो इतना, कंट्रोल बटन प्रेस कर लो और इसे सिलेक्ट कर लो, ऐसे भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, या पूरा ऐसा कॉलम भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और जाना कहाँ पे, सिंपल है, conditionalformatting. कहाँ पे conditionalformatting, होम टैब में। मैं जूम करके बताता हूँ, ये ऊपर होम टैब जो दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे फोकस कर लेते हैं, conditionalformatting ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा और इसके अंदर आपको आना है हाईलाइट सेल्स रूल और इसमें आपको मिल रहा है duplicate values. Let me zoom it, दिखाई दे रहा है। सो duplicate values पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे duplicate रहता है, इसकी जगह आप यूनिक भी ले सकते हैं। फिलहाल हमें duplicate ही चाहिए तो मैंने यहाँ पे duplicate रखा है। Light red with dark red text, ये कलर है, आप कलर चाहिए तो जो चाहिए वो कस्टमाइज कर सकते हैं। चलो ठीक है, यहाँ पे आपकी duplicate values हाईलाइट हो चुकी है आपकी, यानी कि आपकी डेटा की basically duplicate values, duplicate text highlight हो चुकी है, दिखाई दे रहा है आपको। चलो ये तो सिंपल तरीका मैंने आपको बताया कि भाई आ, ये दो कॉलम में यहाँ पे हाईलाइटेड है तो ऐसा है। लेकिन तरीका नंबर टू में देखते हैं कि भाई अगर आपके रो में कोई duplicate values है, मतलब एक कॉलम नहीं चेक करना है, पूरा का पूरा रो अगर duplicate है, जैसे गणेश मिश्रा का यहाँ पे एक रो दिख रहा है और गणेश मिश्रा का यहाँ पे एक है, राज जाधव यहाँ पे एक दिखाई दे रहा है, राज जाधव यहाँ पे एक दिखाई दे रहा है, राज जाधव यहाँ पे एक दिखाई दे रहा है, तो इनको हाईलाइट करना है। लेकिन राज जाधव का यहाँ पे जो डेटा ध्यान दीजिए, ये same as it is data आपको यहाँ पे मिल रहा है, लेकिन ये वाला जो डेटा दिख रहा है ना सात नंबर रो में राज जाधव का डेटा, ध्यान से देखिए ये थोड़ा सा अलग है। कैसे अलग दिख रहा है आपको, यहाँ पे अमाउंट देखिए चेंज है। तो एंटायर रो अगर duplicate है, मुझे फाइंड आउट करना है कि भाई एंटायर रो की वैल्यूज अगर duplicate है तो, तो ही क्या करना है, उसे duplicate ये करना है, हाईलाइट करना है बेसिकली एंटायर रो, राइट। तो उसके लिए क्या ट्रिक यूज करेंगे वो देख लीजिए, क्योंकि ट्रिक लगाना बहुत ज़रूरी है इसमें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे कॉन्कैट करेंगे। कॉन्कैट, कॉन्कैट यानी कि हम ये पूरा का पूरा जो लाइन है ना इसे सिलेक्ट कर लेंगे कॉन्कैट के अंदर। तो कॉन्कैट क्या करता है, ज्वाइन करेगा। किसे ज्वाइन करेगा, इन सभी टेक्स्ट को एक साथ ज्वाइन कर देगा, स्ट्रिंग बना देगा एक, गणेश मिश्रा मार्ग, और ये देखिए सबका सब। और मैं इसे डबल क्लिक करके ड्रैग करूंगा, ये देखिए ई कॉलम के अंदर आपको दिखाई दे रहा है। भाई कॉन्कैट कर क्या रहा है, A two to D two में जितनी भी टेक्स्ट आपने सेलेक्ट किए, जितने भी सेल्स आपने सेलेक्ट किए, उन सभी को मर्ज कर रहा है बेसिकली, एक साथ मर्ज यानी कि एक साथ जोड़ रहा है। ओके <laughs> राइट, तो यहाँ पे एक बड़ी सी स्ट्रिंग आपको मिल रही है। अब इससे क्या मिल रहा है कि भाई ये गणेश मिश्रा ये पूरा का पूरा रो हो गया। अब मैं इसमें duplicate values फाइंड आउट कर सकता हूँ, बराबर। अगर मैं इसे duplicate हाईलाइट करूँगा, conditional formatting में जाऊँगा, highlight cells rule, duplicate values, और यहाँ पे मैं duplicate करूँगा तो ये दिखाई दे रहा है, हाईलाइट हो रहा है duplicate values का, राइट, हाईलाइट हो रखा है बेसिकली। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, बेसिकली ये एंटायर रो जो है ना वो हाईलाइट करना है। अब मैं duplicate values हाईलाइट करूँगा तो ये इतनी हाईलाइट हो रही वैल्यूज़, और जो कि मैं यहाँ पे ये रो हाईलाइट नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे ये रो हाईलाइट करना है एंटायर राज यादव का। तो कैसे करेंगे, तो ये duplicate values का जो मैंने हाईलाइट किया वो रूल क्लियर कर देते, क्लियर रूल फ्रॉम सिलेक्टेड, इसे पहले सिलेक्ट कर लो, एंड conditional formatting में clear rules, clear rules from selected cells, यानी कि जितना सिलेक्शन है उसी का conditional formatting हट जाए, राइट। तो चलो यहाँ पे देना इसलिए नहीं है क्योंकि ये एंटायर रो मुझे हाईलाइट करना है, तो उसके लिए क्या ट्रिक है, ट्रिक देखिए यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, काउंट इफ का फॉर्मूला लगा देंगे। इसके पहले भी मैंने इसके बारे में बताया है कि भाई duplicate values ये डिटेक्ट कैसे कर सकते हैं काउंट इफ की मदद से। यहाँ पे रेंज और क्राइटेरिया ये दो चीज़ दिए जाते हैं, रेंज और क्राइटेरिया। देखिए हर एक फॉर्मूला का सिंटैक्स होता है और सिंटैक्स के अंदर आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। रेंज ये पहला आर्ग्यूमेंट है, क्राइटेरिया दूसरा आर्ग्यूमेंट है। ये फॉर्मूला के बारे में आपको पता होना चाहिए। देखिए excel के फॉर्मूलाज आपको रट्टा मार के नहीं सीखने, मैं हमेशा कहता हूँ उसका लॉजिक समझना है कि भाई इसके अंदर जो आर्ग्यूमेंट है, रेंज मतलब क्या, क्राइटेरिया मतलब क्या, और यही सारी चीज़ें मैंने मेरे एप्लीकेशन में जो कोर्स डिज़ाइन किया है excel का उसमें सारी चीज़ें डिटेल में बताई। लगभग वन फिफ्टी से भी ज़्यादा वीडियो ट्यूटोरियल्स मैंने इंटरव्यू क्वेश्चन भी ऐड किए, पीओ टेबल या फिर हर एक फॉर्मूला को ऐड किया excel के अंदर जो इंटरव्यू से रिलेटेड रहता है, जो जॉब से रिलेटेड रहता है बेसिकली। क्योंकि मैं पंद्रह साल से excel पढ़ा रहा हूँ तो मुझे पता है कि भाई कौन से फॉर्मूलाज को किस तरह से यूज़ किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है और कॉर्पोरेट में कौन से फॉर्मूलाज यूज़ होते हैं। तो excel कोर्स में पूरा कॉम्प्रिहेंसिव मैंने सारा के सारे चीज़ें ऐड कर दी। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे एप्लीकेशन की लिंक मिलेगी जहाँ पे आप आईएसओ Certificate के साथ इन ऐप वीडियो डाउनलोड के साथ, हाँ वीडियो डाउनलोड करके भी देख सकते हैं, आईएसओ Certificate भी आपको मिलेगा कोर्स कंप्लीशन का, और आपको आ, हिंदी ई बुक भी मिलेगा अपना excel का, जो excel कोर्स आप इनरोल करोगे तो हिंदी ई बुक भी वहाँ पे बोनस के तौर पे हमने रखा है। तो जाइए चेकआउट कीजिए एप्लीकेशन के लिंक डिस्क्रिप्शन में। फिलहाल तो मैंने आपको बताया कि अगर आपको excel सीखना है, मेरी टीचिंग स्टाइल आपको ज़रा पसंद आ रही है, समझ में आ रही है, तो जाके चेक कीजिए, right. So don't waste your time and waste your money also, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही कम फीस में मैंने कोर्स रखा है और टाइम तो आप अपने हिसाब से सीख सकते हैं ना। वहाँ पे प्री रिकॉर्डेड कोर्स है पूरा का पूरा, आप जब चाहिए तब वीडियो देखो, जितनी बार चाहिए उतनी बार देखो, दैट्स इट. फिलहाल तो रेंज एंड क्राइटेरिया के बारे में बात कर रहे थे हम लोग। तो मैंने यहाँ पे काउंट इफ लिखा है, रेंज अब बारी है हमारी। रेंज में हम क्या सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे इसको सिलेक्ट किया है रेंज में, और जो रेंज मैंने सिलेक्ट की है उसको मैं F4 प्रेस करके ऐसा फिक्स कर दूंगा ताकि जब मैं ड्रैग करूंगा तो ये फिक्स रहे, राइट। उसके बाद मैं कोमा दूंगा, कोमा देने के बाद यहाँ पे क्राइटेरिया की बारी है। अब क्राइटेरिया में ये सेल लूँगा मैं, यही सेल जो है ना बेसिकली वो यहाँ पे फिक्स नहीं किया जाएगा। बेसिकली जब हम इसे ड्रैग करेंगे, मैं क्लोज करता हूँ, एंटर करता हूँ, जब मैं इसे ड्रैग करूँगा, दिखाता हूँ मैं आपको, तो वो बताएगा कि भाई ये देखिए हर एक वैल्यू को देखिएगा पूरे रेंज में कितनी बार आई है।
तो ई एट ये पूरे रेंज में कितनी बार आई है, कितनी बार आई है, दो बार। ये देखिए ई नाइन कितनी बार आई है, दिखाई दे रहा है आपको। ई इलेवन कितनी बार आ रहा है। तो ये बेसिकली वो डिटेक्ट करता है कि भाई वो वैल्यूज़ कितनी बार आ रही है, और एक से ज़्यादा अगर वो वैल्यूज़ आ रही है इसका मतलब वो duplicate है। एक बार ये आ रही है मतलब वो duplicate नहीं है। जैसे अरविंद सिंह एक ही बार आ रहा है duplicate नहीं, लेकिन गणेश मिश्रा दो बार आ रहा है तो duplicate है। तो आपको यहाँ पे duplicate मिल गया। अब सिंपल है, इस सबको सिलेक्ट कर लेना है इस तरह से। आप देखिए यहाँ पे एकदम सिंपल लॉजिक अभी आपको लगा देना है। इन सबको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद conditional formatting में जाओ और न्यू रूल में जाना है। पूरे रो को हाईलाइट करना है ना हमें, न्यू रूल, ध्यान से देखिए न्यू रूल। न्यू रूल के बाद यहाँ पे use formula to determine which cells to format, ये वाला पॉइंट आपको लेना है। मतलब बेसिकली हमें फार्मूला यूज़ करना है इसलिए क्योंकि यहाँ पे फार्मूला की मदद से हम एंटायर रो हाईलाइट कर पाएंगे। अब यहाँ पे हम कर्सर रख देंगे नीचे। कर्सर रखने के बाद हमें क्या करना है, देखिए हमें ये वाली सेल जो है ना इसे सेलेक्ट कर लेना है, एफ टू। देखिए मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ ये वाली cell F two, F two cell मैंने सेलेक्ट की, जूम करता हूँ यहाँ पे, और इस एफ टू सेल में ये जो टू के आगे का डॉलर साइन है ना वो हटा दो। टू के आगे का डॉलर साइन इसलिए हटाना है क्योंकि F two, F three, F four, F five ऐसे सभी सेल्स में हमें चेक क्या चेक करना है यहाँ पे इज इक्वल टू नहीं, नहीं ग्रेटर देन, यहाँ पे क्या करना है ग्रेटर देन वन है क्या, यहाँ पे ग्रेटर देन अगर वन है मतलब टू थ्री कुछ भी है तो वो duplicate है, greater than one right, equal to one है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ग्रेटर देन वन है तो यहाँ पे क्या होगा वो duplicate आ जाएगा। तो अगर एफ टू सेल में सभी में एफ टू, टू को यहाँ पे अनफिक्स करना है, यानी कि यहाँ पे डॉलर साइन हटा देनी है, ये ध्यान में रखना है। ये देखिए मैं जूम करके भी बता रहा हूँ, यहाँ पे टू का डॉलर साइन मैंने रिमूव कर दिया, एफ का रहने दो। यहाँ पे फॉर्मेट पे क्लिक करो और फॉर्मेट में यहाँ पे फिल ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एक अच्छा खासा कलर आप जो चाहते हो वो दे दो और ओके करो। अब आप देखोगे दो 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 सब हाईलाइट हो चुका है और इसे आप राइट क्लिक करके हाइड कर सकते हैं आराम से, और वो रोज़ यहाँ पे हाईलाइट हो चुके हैं, वो रो हाईलाइट हो चुकी है जो duplicate है एंटायर। ये देखिए राज यादव मैंने आपको बोला था यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, वो duplicate नहीं है क्योंकि यहाँ पे एक वैल्यूज़ मैच नहीं हो रही, इसलिए हमने कॉनकैट का इस्तेमाल किया। राइट क्लिक करके इसे मैं अनहाइड करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे पहले कॉनकैट किया, फिर यहाँ पे काउंट if मैंने इस्तेमाल किया। तो डेफिनेटली आपको ये क्लियर हो चुका होगा कि भाई किस तरह से करना है। ये थोड़ा सा ट्रिक है लेकिन यूज़फुल है, अगर आप इसे प्रॉपरली करोगे तो duplicate values हाईलाइट करने आपको आ जाएगा, राइट। अब तरीका नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हमें क्या करना है, duplicate रोज़ को ही अलग निकालना है। Duplicate रोज़ को ही हम अलग निकालेंगे, लेकिन उसके लिए सबसे पहले तो हम कॉनकैट वापस करेंगे। कॉनकैट देखिए कॉनकैट करेंगे, इसे सिलेक्ट करेंगे, एंटर करेंगे। कॉनकैट पता है ना, मैंने अभी अभी आपको बताया कॉनकैट, ये फॉर्मूला या फंक्शन याद रखो। इससे क्या हो रहा है, सब ज्वाइन हो रहा है। अब duplicate रोज़ को कैसे निकालेंगे, यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, फिल्टर फॉर्मूला दे देंगे दोस्तों। फिल्टर फॉर्मूला, फिल्टर फॉर्मूला दे देंगे, जिससे हमें क्या करना है, duplicate रोज़ को अलग निकालने के लिए हेल्प होगा। तो फिल्टर फार्मूला में ये एरे दे देंगे, ये पूरा एरे हम दे देंगे यहाँ पे, यहाँ से यहाँ पे दे दो एरे।
इतना एरे दे दो, कोमा। एरे के बाद देखिए एरे कितना दिया है मैंने, A two to D eleven he array देना है आपको, इतना एरे देना है आपको, कॉन्कैट वाला लेना नहीं है, राइट। उसके बाद इंक्लूड में हम लेंगे यहाँ पे कॉन्कैट वाला। अभी बेसिकली कॉन्कैट क्यों किया आपको अभी पता चल जाएगा। इंक्लूड में मैंने काउंट if लिया है, देखिए काउंट if लिया, रेंज और क्राइटेरिया। अब जो कॉन्कैट में हमने रेंज तैयार की है वो रेंज यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे और हमारा क्राइटेरिया भी यही रहेगा। अब आप बोलोगे रेंज भी वही, क्राइटेरिया भी वही, क्योंकि वो क्या करेगा, देखिए ये एरे में काम करता है फिल्टर फार्मूला, हमेशा याद रखो। तो यहाँ पे क्या होगा, हर एक सेल को चेक करेगा इस रेंज के अंदर। देखिए ए टू से ए इलेवन में जो एक एक सेल पड़ी है वो हर एक सेल को यहाँ पे ई टू टू इलेवन में जाके चेक करेगा कि भाई कितनी बार आई है, कितनी बार आई है, ये काउंट if check करेगा। और अगर वो चेक करेगा तो हमें यहाँ पे कंडीशन भी देनी पड़ेगी ना फिल्टर में, ये इंक्लूड में कंडीशन होती है। फिल्टर फार्मूला काम कैसे करता है, पहले तो एरे रहता है फिल्टर फार्मूला में, एरे मतलब कौन से डेटा में से आपको फिल्टर करना है, वो बाद में कंडीशंस। तो यहाँ पे हम कंडीशन देते हैं। और फिल्टर फार्मूला के ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा तो excel ट्यूटोरियल चैनल पे भी है, excel का स्पेशली चैनल अलग सा है तो उस पर भी आपको मिल जाएगा, तो वहाँ पे चेक कर लो या Learn More पे भी मिलेगा। फिल्टर फार्मूला ऑफिस 365 के फार्मूलाज मैंने बहुत सारे Videos बनाए। और ये जो फिल्टर फार्मूला है ऑफिस 2021 या ऑफिस 365 में ही चलेगा, अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो फिल्टर फार्मूला नहीं चलेगा, राइट। तो याद रखिए, पहले ही बता देता हूँ, नहीं तो ये तरीका आप इस्तेमाल करो, सर फिल्टर फार्मूला नहीं आ रहा है, आपने क्या बताया, हमने बताया वो नए वर्जन में बताया, आप क्या पुराना वर्जन है भैया अपडेट कर लो यार। ओके, नया ज़माना है, नए ज़माने के साथ जाओ, नई कुछ चीज़ें सीखो। फिलहाल तो इंक्लूड में मैंने ये लिखा है, लेकिन कंडीशन अभी बाकी है। तो ये क्या करेगा, मैंने आपको बताया कि ये रेंज में एक एक सेल को पकड़ के इस वाले रेंज में पूरा ढूंढेगा, राइट। ई टू को ढूंढेगा इसमें कि भाई duplicate है कि नहीं है, मतलब duplicate है तो उसको काउंटिंग देगा वन टू थ्री फोर। और जिनका भी काउंटिंग एक से ज़्यादा आता है, जिनका भी काउंटिंग एक से ज़्यादा आता है वो होते हैं सब duplicate values. तो ये हमारी कंडीशन हो गई। और अगर यहाँ पे कोमा दूंगा मैं, और अगर एम्प्टी होता है, नहीं मिलता है duplicate values, तो डबल इन्वर्टेड कोमा देंगे और छोड़ देंगे, एंटर कर देंगे। फिल्टर फॉर्मूला काम कर गया है, यस काम कर गया। गणेश मिश्रा मार्ग, ये देख सकते हैं आप, रिजल्ट आ चुका है दोस्तों, बल्ले बल्ले। ओके, फिलहाल तो मैं ये कहना चाहूँगा कि भाई ये जो गणेश मिश्रा है ये पूरा का पूरा रो यहाँ पे duplicate है, राज जादव यहाँ पे duplicate है, लेकिन मैं इसे ऑर्डर में रखना चाहता हूँ, गणेश के नीचे गणेश आना चाहिए, राज के नीचे राज आना चाहिए। तो भैया इस फिल्टर के आगे बस सॉर्ट फार्मूला लगाओ, ये भी नए वर्जन में चलता है। सॉर्ट, सॉर्ट आगे लिख दो एंड सॉर्ट इंडेक्स को पूछ रहा है, सॉर्ट इंडेक्स आपको क्या करना है, जैसे सॉर्ट में एरे होता है, सॉर्ट इंडेक्स होता है, सॉर्ट ऑर्डर होता है, बहुत कुछ होता है। ओके, तो सॉर्ट इंडेक्स मैं यहाँ पे लेता हूँ one and that's it, that's it. Ganesh Mishra, Ganesh Mishra, Raj Jadhav, Raj Jadhav order में आ चुका है, राइट। सॉर्ट ऑर्डर वन मतलब पहले कॉलम को मैंने लिया है। तो सॉर्ट और फिल्टर फॉर्मूला सीख लो यार, काम की चीज़ें नए वर्जन में। और ये आपके पास नहीं है तो भी आप ऑनलाइन ऑफिस 365 की मदद से इनका प्रैक्टिस कर सकते हैं, फिल्टर और सॉर्ट फार्मूला। ऑनलाइन ऑफिस 365 से रिलेटेड Videos मैंने बनाया था, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि भाई फ्री में आप ऑफिस three sixty five, sixty, three sixty five के फार्मूलाज कैसे यूज़ कर सकते हैं, ये कहना है मुझे।
So that's it guys, video अच्छा लगा है तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, और साथ ही मैं एक मैजिक दिखाना चाहूँगा। चलिए इट्स मैजिक का टाइम है, इट्स मैजिक का टाइम है कि भाई यहाँ पे मैंने कुछ चेंज केस नाम का एक टैब बनाया जो कि मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया, लेकिन फिलहाल ये काम क्या करता है मैं बता देता हूँ। यहाँ पे अगर मुझे इसे अपर केस करना है तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा, अपर केस हो गया। अब मुझे इसे करना है लोअर केस तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा लोअर केस, लेकिन मेरे पास पचास सीट है, कितनी? पचास सीट, और सबको अपर करनी है तो हर एक शीट में जाकर ऐसे सेलेक्ट करूँगा, अपर लोअर प्रॉपर करते बैठूंगा नहीं मैं। तो मेरे पास प्रॉपर पचास शीट है और मुझे हर एक शीट में जाकर अपर करना है यहाँ पे हर एक शीट में। तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ऑल अपर केस मैंने बटन दिया है, ऑल लोअर केस भी, ऑल प्रॉपर लोअर सब है, तो ऑल अपर केस करता हूँ। Hooray, converted all sheet into the upper case. Done done. पहले तरीका ये देखिए अपर, ये देखिए अपर, ये देखिए अपर, सबका अपर हो गया। अब छप्पर करते, आई मीन लोअर करते हैं, सो ऑल लोअर केस, ये देखिए। तो ये जो मैंने बनाया है ना, ये एड-इन्स बेसिकली इसे कहते हैं, और ये excel के अंदर आपके इसमें भी आ सकता है, और इसके लिए आपको एक वीडियो देखना पड़ेगा। मैंने एड-इन्स का एक वीडियो रिसेंटली बनाया था और वो आप देख सकते हैं, वो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में या ऊपर आई बटन में दे दूंगा कि भाई चेंज केस हम कैसे टैब ऐड कर सकते हैं। कुछ स्मार्ट वर्क करना चाहिए ना ऑफिस में, हमेशा मैं कहता हूँ, तो ये स्मार्ट वर्क के लिए काम आ जाएगा आपको, तो ज़रूरी से चेकआउट कीजिए। दूसरी चीज़ ऐसी कि अगर ये Practice File जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये फॉर्मूला के साथ Practice File अगर आपको चाहिए तो आपको हमारे एप्लीकेशन पर ये Practice File मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन की लिंक है। जाना है स्टडी मटेरियल टैब में, स्टडी मटेरियल एप्लीकेशन पे होम स्क्रीन पे स्टडी मटेरियल टैब है, उसके अंदर आपको यहाँ पे यूट्यूब चैनल Practice File मिलेगी, उसमें Learn More channel Practice File मिलेगा फोल्डर, और उसी के अंदर आपको मिलेगा ये जो excel tricks से रिलेटेड फोल्डर, और उसमें आप ये ढूंढ सकते हैं। इसका फाइल का नाम रहेगा highlight duplicate three ways, three ways right, highlight duplicate values in three ways या duplicates इन थ्री वेज, इस तरह से फाइल है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ढेर सारी फाइल मैंने एप्लीकेशन के ऊपर रखी है, तो अभी डाउनलोड कर लीजिए ना एप्लीकेशन को, इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं। और एप्लीकेशन अच्छा लगा तो प्ले स्टोर पे रिव्यू भी दीजिए। दैट्स इट गाइज, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। Bye bye.